Fetal bladder distended का क्या मतलब होता है, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Fetal bladder distended का मतलब होता है कि भ्रूण का जो मूत्राशय है वो फूला हुआ है, यानी कि जो बच्चे का जन्म नहीं हुआ होता है और उस समय उसका अल्ट्रासाउंड से चेक किया जाता है जन्म होने से पहले, तो कई बार जो मूत्राशय है यानी कि जहाँ पर यूरिन बच्चे का इकट्ठा होना चाहिए वो जगह जो है अपने नॉर्मल आकार से ज़्यादा बड़ी हो गई होती है या सूजी हुई या फूली हुई होती है, तो उसके लिए ऐसा कहा जाता है कि Fetal bladder distended, यानी कि फीटल का जो ब्लैडर है वो फूला हुआ है या सूजा हुआ है। हालांकि ये जो जानकारी है हम आपको सिर्फ इंफॉर्मेशनल पर्पज से दे रहे हैं, हमने आपको सिर्फ इसका मतलब बताया है। आप किसी भी प्रकार की मेडिकल सलाह के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपको किसी भी प्रकार की कोई मेडिकल सलाह नहीं दे रहे हैं, हमने आपको सिर्फ इसका मतलब बताया है। और इसके बारे में और अधिक आप अगर पढ़ना चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं। और ये जो जानकारी है सिर्फ इंफॉर्मेशनल पर्पज से है, यानी कि आपको इन्फॉर्म करने के लिए है। किसी भी प्रकार की मेडिकल सलाह के लिए आप अपने डॉक्टर से ही संपर्क करें।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।